सर्मा अंकल सुनिये आपने कोविड वैक्सिन की पहले डोज तो लगवा ली थी लेकिन अब तो दूसरी डोज का भी समय हो गया है अब तक वैक्सिन की दूसरी डोज क्यों नहीं लिया आपने भाई बीमारी तो रुक नहीं रही बढ़ती ही जा रही है तुम्हारी आंटी ने भी तो टीका लगवाया था लेकिन करोना में बिस्तर पर पड़ी है क्या फायदा टीका लगवानेगा अंकल आप तो एक टीचर हैं मुझे आपने पढ़ाया है फिर आप ही ऐसी बाते करेंगे तो सुसाइटी को कौन समझाएगा बीमारी इसलिए बढ़ रही है क्योंकि लोग अफवाव को सुनका घर में बैठ जाते हैं और टीका लगवाने नहीं जाते मालूम है आप अकेले नहीं है देश में 88 लाग लोग ऐसे हैं जिन्होंने वैक्सिन की दूसरी डोज समय हो जाने पर भी नहीं लगवाई है अंकल कुरोना से पूरा बचा वैक्सिन की दूसरी डोज लगवाने के 15 दिन बाद ही मिलता है और हाँ आंटी के लिए परिशान मत हो आंटी ने वैक्सिन की पहरी डोज लगवाई थी इसलिए ये देखिए उनकी रिपोर्ट नग्रेटिव आई है अब ये समय लापरभाई करने का नहीं आप और आंटी दोनों जाकर वैक्सिन की दूसरी डोज लगवाईए और परिवार को वैक्सिन के कवत से सुरक्षित बनाए वाब बेटा रमन तू वाकरी समस्दार हो गया है मेरी सारी गलत पहमी दूर कर दी अब हम भी दूसरा टीका जरूर लगवाईगे